क्वेश्चन है कि if triangle A B C and P Q R both are isosceles triangle with A B equals to A C दिया गया है and P Q equals to P R दिया गया है। If A B equals to P Q and B C equals to Q R and the angle B equals to fifty degree then find the angle of R. आपको एंगल आर जो है फाइंड करना है। चलिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखिए दो ट्रायंगल हमें दिए गए हैं, दो हमें ट्रायंगल दिए गए हैं, ठीक है, ए बी सी और पी क्यू आर हमें दो क्या दिए गए हैं, यहाँ से ट्रायंगल दिए गए हैं ए बी सी और यहाँ से हमें पी क्यू आर जो है दो ट्रायंगल हमें दिया गया है। ओके, इसको मैं लिखता हूँ ए, इसको मैं लिखता हूँ बी, इसको मैं लिखता हूँ पी, इसको मैं लिखता हूँ क्यू, इसको मैं लिखता हूँ आर। अब हमें बोला गया है क्या, ए बी जो है ए सी के इक्वल्स टू है, यानी कि ए बी इक्वल्स टू क्या दिया गया है ए सी, ये जो साइड है इसके इस साइड के क्या है इक्वल है। इसके बाद पी क्यू जो है, पी और क्यू जो है हमें किसके इक्वल है, पी आर के इक्वल से, ये साइड जो है इस साइड के इक्वल है। सेकेंड में हमें दिया गया है ए बी, ए बी जो है पी क्यू के इक्वल है, ए बी जो है ई जो साइड है आपका ये साइड जो है इस साइड के भी इक्वल है, और साथ ही में हमें ये भी दिया गया है कि B C equals to Q R के इक्वल है, यानी कि जो ये साइड है ये इसके इक्वल है। अब यहाँ से आप ध्यान से देखोगे, ध्यान से देखेंगे तो ये जो ट्रायंगल हो रहा है क्या है, ये कॉन्ग्रुएंट हो जा रहा है किससे, साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट हो रहा है, ठीक है, साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट हो रहा है। कैसे कॉन्ग्रुएंट हो रहा है, अब यहाँ से देखो ए बी जो है ए सी के इक्वल है और यहाँ पर पी क्यू जो है पी आर के इक्वल है, यानी कि इनडायरेक्टली वे में हमें ये बता रहा है कि ए सी जो है आपका पी आर के इक्वल है। ए सी किसके इक्वल में है, पी आर के इक्वल में, यानी कि जो तीनों साइड जो है दोनों ट्रायंगल का सेम हो गए, यानी कि साइड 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 से ये कॉन्ग्रुएंट हो गए। और जब साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट हो गए, ये isosceles ट्रायंगल भी है, एंगल बी हमें फिफ्टी दिया, फिफ्टी डिग्री दिया गया है, तो एंगल क्यू भी फिफ्टी, फिफ्टी डिग्री होगा और ये भी आपका फिफ्टी डिग्री होगा और ये भी आपका फिफ्टी डिग्री होगा। क्योंकि isosceles ट्रायंगल में क्या होता है कि दो एंगल जो होते हैं ट्रायंगल का वो इक्वल होते हैं और तीसरा एंगल जो है अलग होता है। अगर आपको इतना सारा चीज़ नहीं भी करने आ रहा है तो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको कुछ नहीं आ रहा है, सिर्फ यहाँ पर ट्रायंगल दिया है और एंगल बी दिया गया कितना fifty degree, angle B fifty degree दिया है तो एंगल क्यू भी क्या होगा फिफ्टी डिग्री होगा। इतना तक तो आप समझ ही रहे होंगे। आप सिंपल से यहाँ से क्या करो कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर जो है यहाँ से ड्रॉ करो, ठीक है। यहाँ से क्या करो आप, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो जो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेगा। और परपेंडिकुलर कितने का होता है, नाइन्टी का होता है, तो ये जो कोण बनेगा नाइन्टी का बन जाएगा, ये नाइन्टी का, ये पचास का, तो ये कितने का बनेगा चालीस का बन जाएगा, ये चालीस का बनेगा और ये भी चालीस का बनेगा, बनेगा ना चालीस का, ये चालीस का, ये भी चालीस का बनेगा, ये चालीस यहाँ पर पचास, सॉरी ये चालीस हो गया और यहाँ पर नब्बे हो गया, तो यहाँ पर कितना बनेगा, यहाँ पर पचास का बनेगा, बनेगा ना पचास का बनेगा। जब ये पचास का हुआ तो ये भी पचास का हो जाएगा। तो आप इस तरीके कोई भी तरीका अपना सकते हैं, कॉन्ग्रुएंसी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इस तरीके से भी आप इस इस क्वेश्चन को कर पाएंगे।